जी हाँ दोस्तों जो कोसल रोजगार निगम में जोब निकली है उसका आपको फॉर्म अपलाई करके दिखाएंगे अभी अभी हमने एक वीडियो डाली थी उसमें हमने बताया था कि जोब निकली है टेंथ पास तो अभी भी दिखा देते हैं जोब एड़टाजमेंट पे आ है मैट्रिक लेवल पर निकली है जो भी सेलरी होगी एज पर निगम ही सेलेक्ट करेगा चार आज से जो फॉर्म है वह स्टार्ट हो चुके हैं अपलाई वाले पर आपने कलिक डरना है अब दोस्तों यहां पर कह रहा है कि आप अपना परिवार पहचान पत्तर संख्या डा सबसे पहले धकर जानकारी पर मिलेगी तो दोस्तों डिस्प्ले मिंबर आपने कर देना है जैसे ही आप डिस्प्ले मिंबर करते हैं तो यहां पर आपको मिंबर सेलेक्ट करना होगा जिसको भी आप सेलेक्ट करेंगे उसको सेलेक्ट करने के बाद गेट वेरिफिकेशन पी बतिस जिरो नो तो हम यहाँ पर आपको लाइव दिखा रहे हैं थोड़ा यहाँ पर बतिस जिरो नो देर भी हो जाए तो दोस्तों आप उसके लिए माफी चाहेंगे बट आपने एंड तक वाच करना है अब वेरिफाई OTP पर आपने कलिक कर देना है जैसे ही आप टेल्स जो है वह उठा लेता है जो भी आपकी ओकोपेशन है जो भी आपकी डिश्टिक ब्लोक जो भी आपने परिवार पहचान पत्तर संख्या में डाला होगा तो यहाँ पर आपकी इंकम एनुल इंकम भी सेलेक्ट होती है टोटल फैमिली की नेकी दोस्तों आपका लोगन ओके येस करेंगे इसको तो आप इसका स्क्रीन सोट भी ले सकते हैं तो यहाँ पर देखिए हरियाना कोसल रोजगार निगम दोस्तों सबसे पहले आपने बिलर नेम यहाँ पर डाल देना है जो भी बिल पे कर रहा है जैसा कि हम अपने केस पे जो भी है वो डाल दे देते हैं उसके बाद आप यहाँ पर अड्रेस को फिल करेंगे उसके बाद दोस्तों आपका पूरा पूरा अड्रेस फिल हो चुका है हमने एक कलिक में ही सब कुछ फिल कर दिया है अब बारी आती है यहाँ पर पेमेंट की तो पेमेंट आप वालेट के माध्यम से UPI के माध्यम से और पेटियम के माध्यम से भी कर सकते हैं तो चलिए हम यहाँ पर पेटियम के माध्यम से मेक पेमेंट पर कलिक करेंगे यहाँ पर सेव कर सकते हैं यहाँ पर भी सेव कर सकते हैं अब आपने नीचे आजाना है जो भी आपका पेटियम नंबर है उस नंबर को यह पर डाल दीजिएगा उसके बाद आप प्रोसीड करेंगे अब आपके रेजिस्टर्ड मुबाईल पर एक OTP जाता है वो OTP आपने यहां पर डाल देना है उसके बाद आप वेरिफाई OTP करेंगे तो OTP आपका वेरिफाई सक्सेस्फुली हो जाता है अब यहां पर PTM वोलेट जो है जीरो रुपीज है यहां पर आप डेविट कार क्रेडिट कार का OTP आपके लिए आ चुका है तो आप यहां पर डेविट कार क्रेडिट कार नमबर डाल कर भी पेमेंट कर सकते हैं तो दोस्तो हमने यहां पर टोटल डिटेल डाल लिया है जो भी हमारा डेविट कार था अब टेल आपने भरी है एक बार चेक आउट कर लीजीगा उसके बाद पे पर कलिक करेंगे तो यहां पर कुछ भी आपने बैक वगएरा नहीं करना है क्योंकि टांजेक्शन के समय पर कुछ भी आपने छेड़ खानी नहीं करनी होती है नहीं तो दोस्तो आपका फोर्म जो है बीच में ही अटक जाएगा आपकी पेमेंट के कार न और पेमेंट अटक जाएगी तो आ आपके बैंक के साथ लिंक है उसके माध्यम से यहां पर आप इसको कोपी भी कर सकते हैं चलिए हमने यहां पर ओटीपी डाल दिया है अभी हम सबमिट करेंगे फिर उसके बाद अपडेट करेंगे अब यहां पर सेव करने के बाद प्रोसीड करेंगे दोस्तो कुछ देर यहां पर प्रोसेसिंग चल रही है तो आपने वेट कर लेनी है आपका जो भी यहां पर लिखा हुआ है प्लीज डू नोट प्रेस बैक या फिर आपने जो भी है वो नहीं करना है देखिए ट्रांज आइडी, ट्रांजेक्शन आइडी, ओर्डर आइडी और रेजिस्ट्रेशन आइडी जो भी है वह सभी आपके पास आ चुका है उपर पेवमेंट भी हमारी कट चुकी है हमारे वोलेट से हमारे पेटियम से कट चुका है अब दोस्तों यहां पर देखिए लोगिन के लिए बोल रहा है तो लोगिन नाओ आपने करना है, लोगिन नाओ पर आपने कलिक कर देना है, आपका यहां पर मोबाइल नंबर है वो आप डालेंगे, उसके बाद लोगिन पर आपने कलिक करना है, आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर OTP जाएगा, उसके बाद आप हो जाते हैं तो आप अपने पोर्टल पर अभी आच चुके हैं यहां पर देखें रेजिस्ट्रेशन नंबर और केंडिडेट फादर नेम और आपका डिजी इड़िनेशन अड़ेटिजमेंट नंबर यहां पर तीन दो हजार भाई है अब यह फोर्म आपने फिल करना है तो प्रोसीड पर आपने कलिक कर देना है तो दोस्तों जैसे ही आप प्रोसीड करते हैं तो step number one आपका फिर से यहाँ पर check out हो जाता है उसके बाद आप step number two पर click करेंगे direct आप उपर click कर सकते हैं यहाँ से आप यह जो certificate है यदि आपके पास है तो आप इसको yes करेंगे nsqf जो skill certificate है उसको आप yes या no कर सकते हैं आपके पास yes करेंगे तो yes कर सकते हैं no करेंगे तो आप no कर सकते हैं दोस्तों यदि आप yes करते हैं तो certificate आपको upload करना होगा और यहाँ पर देखें बहुत सारे filter का जो assistant का operators जो भी filter वगएरा जो भी आपके पास इन में से certificate है आप उसको select करेंगे और साथ के साथ upload कर देंगे हमारे के इसमें नहीं है तो हम दोबारा से इसको no select कर देते हैं अब इसको आप save ns qf पर आपने click कर देना है क्योंकि आपकी details जो है वह सेव हो जाएगी यह save करना बहुत जरूरी है नहीं तो दोस्तों आपका form reject कर दिया जाएगा यहाँ पर congratulations का आपको जो sms है इसको alert बोल सकते हैं detail saved आप ok करेंगे उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर add education पर आपने click करना है जो भी आपकी education qualification है वह सभी की सभी आपने यहाँ पर देखिए serial wise दिया हुआ है please enter 10th detail first यहाँ पर बोल रहा है कि दस्वी की जो detail है सबसे पहले आपने डालनी है अगर आप यहाँ पर आठवी या बार में डालते हैं तो दोस्तों आप के लिए यहाँ पर खतरा बन सकता है जो भी आपका board है वहाँ आपने board को select कर लेना है हर्याना है open है या फिर cbsc है क् हमारा हर्याना है अब यहाँ पर आपने non gpa ऐ फिर f delle cg pay grade से होता है यानि कि percent नहीं होती है आप यहाँ पर जाते होंगे अगर आपका स्वाहा है कितनी पर्ष्ट है या आपके marks दिये हुए है तो marks में आप CGPA को select करेंगे अगर आपके marks नहीं दिये हुए है ग्रेर्ट दि मार्क शीट किस टाइम पर आपकी आई है वो यहां पर डाल देना है मार्क शीट नंबर होता है सीरियल नंबर जिसको बोलते हैं वो यहां पर डाल देना है रो लंबर यहां पर मार्क ओडेंट कितने में से कितने मार्क आये हैं वो यहां पर टोटल मार्क यहां पर और परसें इंसटों ध्यान रखिएगÁ की आप स्पेसल क्रेक्टर फाइल नेम जो आपका 9 सीटिकीट उसका फाइल नेम होता है कोई न कोई तो उस बात का भी आप ध्यान रखिएगा दोस्तों एक एक चीज्ज आपको बता रहे हैं ताकि आपको दिक्कत नहीं आने देंगे हमारे इस चैनल का मकसद ही यही है तो आप वीडियो को शेर जरूर कर देना अपने वर्टसेप ग्रूप में सबी जगहें पर तो इसके बाद हम पूरी की पूरी डिटेल्स जो है भर लेते हैं उसके बाद आपको सेव डिटेल पर कलिक करके दिखा देते हैं तो दोस्तों देखिए हमने टेंथ की सारी की सारी डिटेल्स जो है भर ली है 552005, 015555 जो भी हमारा रोल अंबर वगएरा है वो सभी डाल दिया है अब यहाँ पर चूज फाइल करके आप 500 की बी से नीचे जो भी आपका सेटिफिकेट है वह अपलोड करेंगे उसके बाद सेव डिटेल पर आपने कलिक कर देना है जैसे ही आप यहाँ पर सेव डिटेल्स करते हैं तो आपकी जो टेंथ की डिटेल्स है वो यहाँ पर आपको दिखाई देने लगते है दोस्तों जो भी आपकी गलती है यहाँ पर आप देख सकते हैं और व्यू के सिक्शन में आप आप आँख पर कलिक करके दवारा से आप इस details को जो है check out कर सकते हैं और delete का option है यहाँ पर आप इसे delete भी कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि आप से कुछ गलत हो चुका है यहाँ पर आता है तो आप उसको back कर सकते हैं अब यहाँ पर देखिए add education दवारा से आप फिर से click करेंगे क्योंकि आपकी अगर plus two है तो आप plus two की detail भी भर दीजिएगा क्योंकि अच्ची बात है अगर आपने plus two भी कर रखी है graduation भी कर रखी है आप P.E.N. के जो form है वह है apply करना चाहते हैं तो यहाँ पर हमने इसको successfully जो है भर दिया है आप यहाँ पर दोस्टो आप plus two की detail अपनी भर सकते हैं यहाँ पर सबसे पहले plus two select करेंगे simple वही जो भी आपने पिछली बार select किया तो वही सब यहाँ पर select करेंगे इसके बाद यहाँ पर add stat की details है यदि आपके पास add stat है तो आप यहाँ पर add stat की detail भी डाल सकते हैं तो हम एक बार ओपर की सारी details जो है भर लेते हैं उसके बाद आपको save detail पर click करके दिखाएंगे दोस्तो अब यहाँ पर हमने total details जो है डाल दी है आपको यहाँ पर हम marks जो आप last में जब आप total marks डालेंगे तो यहाँ पर देखे हमने एक बार आपको हटा की दिखा दिया जो percentage है वह है दोस्तो अपने आप automatically ही आ जाती है यहाँ पर आप नीचे देख रहे होंगे कुछ brown सा बना हुआ है क्योंकि यहाँ पर touch नहीं हो रहा है तो दोस्तो हम यहाँ पर आपको choose file करके भी दिखा देते हैं कि file name हमने क्या रखा है आप यहाँ पर भी गलती करेंगे क्योंकि दोस्तो यहाँ पर आप 10 plus 2 कर देंगे तो अगर आप यहाँ पर 3 dot पर click करेंगे short by short by में आप देखें यहाँ पर file name a to z है अगर आप file जो भी आपने अभी काम किया है उसको आप ऊपर लाना चाहते हैं तो आप new lease first कर सकते हैं क्योंकि जो नया काम आपके किया है new lease first हो जाएगा यानि कि नया काम first में आ जाएगा कर्मी की details है वह हमने PDF बनाया था तो वह सबसे उपर आ गया देखिए हमने जो नीचे का name है राजेश 10th कर दिया और उपर का राजेश हमने बारा पकेट टी एच पा दिया यानि कि बारांत कर दिया तो आप भी इसी परकार कर लीजिएगा यहाँ पर साफ साफ लिखा इस बात का ध्यान रखिएगा अगर आप यह भी गलती करते हैं तो आपकी जो भी form है वो reject हो जाएगा दोस्तो बार बार बोल रहे हैं save detail पर हम click कर देते हैं अब दोस्तो थोड़ा माफी चाहेंगे आज हमारी तबियत भी थोड़ी खराब है दोस्तो लेकिन आपके लिए जो वीडियो है वो हर रोज आती है हर रोज आती रहेगी और यह तो बड़ी धमाकेदार अपडेट थी इसलिए हमने आपके लिए जो वीडियो बनाना उचित समझा ताकि हमारा जो यहां पर form किसी का आया है वह भी फिल हो जाए साथ के साथ आपके लिए वीडियो भी बन देना है उपर के त्री नंबर स्टेप पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहां पर देखिए अप्लोड आर यू इलीजिबल स्पोर्स परसन यह भी हम नहीं है एडवल्यू एस का आपके पास सैटिफिकेट है वो भी अप्लोड कर सकते हैं एक सर्विसमेन है तो उसका भी कर सकते हैं फ्रीटम फाइटर वगएरा है वो भी आप यहां पर अप्लोड कर सकते हैं एनी परसन फॉर्म अमंग दा एप्लिकेशन फादर मदर स्पोर्स ब्रदर और सन वाल्दा हैस बीन रेगुलर इंपलोई इन एन एन डिपार्टमेंट बोर्र कार्पोरेशन कंपनिश सब्सक्राइटर ट्रिवरी कमिशन थोर्टी ऑफ गॉर्मेंट ऑफ अर्याना अनिदा स्टेट ऑफ गॉर्मेंट ऑफ इंडिया दोस्तों यहां पर कह रहे हैं कि क्या आपके घर में से कोई जोब वगएरा है तो आप इसको येस नो कर दीजिएगा यहां से हमारे घर में से कोई जोب नहीं है तो हम नो करेंगे अगर आपके घर में से है तो येस कर सकते हैं अब इसको येस ये नो जो भी कर सकते हैं आपके जो भी है ठीक है दोस्तों तो हमने यहां पर इसको yes कर दिया जो भी यहां पर yes करेंगे उसका आपको certificate है वह है death certificate देखिए यहां पर मांग रहा है PDF फाइल है 300 कवी से नीचे होनी चाहिए यहां पर as per death certificate death date आपने यहां पर डाल देनी है जो भी death की date है और यहां पर आप चूज करके upload करेंगे जो last है तीसरा point is application for the first of second child is her father had dead before the applicant had 15 साल की age से पहले पहले का है तो आप यहां पर इसको yes कर सकते हैं ठीक है तो हमने यहां पर इसको no कर दिया क्योंकि 42 साल से पहले हुई है तो यहां पर आप इसको no कर सकते हैं जो भी आपको है आपके अनुसार आप जो भी economic criteria है आपका वो भी आप economical डाल सकते हैं ठीक है दोस्तों तो अब हम यहां पर certificate और upload कर देते हैं उसके बाद आपको next या save आपने पहले करना है फिर आपने next करना है ध्यान दीजिएगा save आपने पहले करना है next आपने बाग में करना है ठीक है तो अब हम जो भी है आपको live दिखा रहे हैं पहले upload कर देते हैं उसके बाद save करके दिखाते हैं ठीक है दोस्तों तो हमने यहां पर live आपको दिखा दिया certificate अप्लोड करके father depth certificate uploaded successfully आपको alarm मिल जाता है फिर आपका यहाँ पर एक new option आ जाता है view file view file होने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर एक बार फिर से आपकी जो भी detail है वह है select करेंगे यहाँ से आप yes या no सभी को कर दीजेगा अच्छे तरीके से ठीक है जो भी आपके पास certificate है वह है आप upload कर दीजेगा no problem अगर कोई दिक्कत आती है तो आपका छूटा भाई आपको sport करेगा हमेशा करेगा आपका form तक fill करके दे सकते हैं अगर आप कहेंगे तो आपसे बिल्कुल नहीं form भरा जा रहा तो आप हम से भरवा लीजेगा free of cost बिल्कुल आप जो भी आपके इच्छा होगी आप दे दीजेगा वाकि हम आप से कोई charge नहीं लेते हैं यहाँ पर देखे दोस्तो हमने no no कर दिया जो भी हमारे पास था जो yes था वह है yes किया वाकि सभी को no कर दिया यहां पर death certificate upload होगा आप save आप ने करना है अब देखे candidate details save successfully आपको alarm जरूर मिलेगा आप इसको okay करेंगे फिर आप next के बटन पर click करेंगे दोस्तो दोस्तो फिर आप जब next करेंगे तो number four point पर आप पहुंच जाते हैं अब यहां से आपने job location district को select करना है कुरुक शित्रा जो भी आपकी job location preference है आप रहना चाहते हैं देना चाहते है preference number one आपने click कर देना है अब दोस्तो प्रोफेंस number one जैसे ही आप click करेंगे add job location पर आप click कर देंगे candidate job location added successfully आपको मिल जाएगा अब आपको यहां पर दो और टीन preference जरूर दीजेगा एक चीज और खासियत बता देता हूँ दोस्तों आप लोगों को जो चंडीगड़ है चंडीगड़ में जोब जो है वहें खास करके पी एन की निकली है चंडीगड़ आप जरूर स्लेक्ट कीजेगा क्योंकि हर्याना और पंजाब की जो राजधानी है वैसे भी चंडीगड़ ही है तो आप जोब location चाहो तो first ही दे सकते हैं जैसा कि हम यहाँ पर delete कर देते हैं अगर आप delete करना चाहते हैं तो देखिए deleted successfully भी आपको alarm मिल जाता है यह हमने करनाल भी deleted कर दिया क्योंकि अभी हमने सोचा कि सबसे पहला preference हम district जो है हरियाना की उसी को देंगे सबसे पहला preference अब हम चंडीगड़ को दे देते हैं दोस्तों आप कहेंगे यहीं पर लेकिन उल्जे नहीं है दोस्तों आप लोगों को जानकारी अच्छी दे रहे हैं वीडियो को लाइक करना आपका फर्ज है आपका कुछ नहीं जाएगा सिर्फ एक लाइक से दोस्तों motivation है वह हमें मिल जाएगा तो यहाँ पर हम पंच कुला सेलेक्ट कर चुके हैं नमबर थ्री क्योंकि पंच कुला भी दोस्तों चंडीगड़ के बिल्कुल समीब पड़ता है तो अब हमारा job location बिल्कुल correct हो चुगा है चंडीगड फर्स्ट हो गया कुर्क शित्रा दूसरी ह हो गया पंच कुला नमबर थ्री हो गया do you have relevant experience दोस्तों अब यहाँ पर बात आती है अगर आपके पास relevant experience है यानि के पी एन का आपको experience है तो आप इसको yes कर सकते हैं otherwise आप इसको no कर दीजेगा अगर आपके पास experience certificate है तो आप experience का certificate upload करेंगे तो दोस्तों हमारे पास नहीं है तो हम यहाँ पर no select कर देते हैं अब यह I have carefully read the instructions यानि कि read the checked all the particular filled up by me against each जो भी columns हैं उपर दिये गए प्रते कॉलम में मेरे द्वारा भरे गए सभी वीवरनों को ध्यान से पड़ा और जाचा है और उसके बाद उन्हें सुरक्षित रखा है मैं पूरी तरह से समझता हूँ क यदि उसमें कोई भी जूटा गलत पाया जाता है तो मेरा वेदन जो उमीदवार या नुक्तिया भी एस विकार करती जाएगी रद करती जाएगी उसके लिए मैं ही उत्तरदाई होंगा तो अब final submit हमारा आ चुका है आपने एक बार check out कर लिना है दोस्तो final submit कर देना है दे लेकर सकते हैं जो भी आपका रेजिस्टेशन नंबर है प्लीज नोट इट फॉर रेफरेंस जो भी एट रेफरेंस है आपको दिया जाएगा तो इस प्रकार दोस्तों आप हरियाना कोशल रोजगार निगम में अपलाई करेंगे पी एन की पोस्ट के लिए जो भी डाउट हैं मन में बेसक निकाल दीजिए जितनी भी भडास है हमारे उपर उतार दीजिए कमेंट सेक्शन भर दीजिए नो प्रोबलम आपका जबाब हर एक कमेंट का मिलेगा हमारा वादा है और आपके लिए हम जो भी जोब से रिलेटिड आपकी हरियाना से सकीम से रिलेटिड य या फिर जो भी आईशमान कार वगयरा सब कुछ बन रहे है न दोस्तो आप लोगों के लिए वीडियो वन बाई बन लाते रहेंगे लाते हैं और लाते रहेंगे दोस्तो अभी वीडियो छोड़के मत जाएगा एक important बात आप से करनी है वीडियो छोड़के मत जाएए अभी registration तो हो गया no problem अब आपने क्या करना है कुछ नहीं करना है अब आपने सिर्फ आपने जो यहां पर registration नंबर दिया गया है आपके सामने है उसको संभाल के रखना है in future आप by mobile तो login हो सकते हैं लेकिन आप registration के नंबर से आप अपनी ID अपनी application form को track कर पाएंगे दोस्तो वीडिय जो उमीद करता हूं हमने कुछ भी नहीं छोड़ा है बाकी कम scanner एप यूज कीजिए कम scanner में आप आपके phone में photo पड़ी होगी ना दोस्तो वह है setting में जाके आप 200 के भी 300 के भी जो भी select करना चाहें select कर सकते हैं और आप अपना PDF त्यार कर पाएंगे no problem और फिर भी अगर आप को दिक्त आती है तो आप कमेंट कर दीजिए हमें हम आपकी help करेंगे आपका form तक apply कर देंगे नीचे आपको description box में सब कुछ मिल जाएगा हमारा number भी मिल सकता है और हो सकतो mail ID तो हम आपको जरूर देंगे पाकी दोस्तों इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर अपने दुस्तों में भाई बेहनों में जाना देर हम आपके लिए बकवास बानी नहीं करेंगे तो मिलते हैं ऐसी ही दमाकेदार वीडियो के साथ बाए बाए